नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। यह तथ्य में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी। यूपी के लखीमपुर खीरी जिले में पिछले 10 दिनों से रहस्यमयी बुखार के चलते एक ही मोहल्ले में छह बच्चों की मौत होने से इलाके में हड़कंप मच गया है। इलाके के लोगों ने स्वास्थ्य विभाग पर लापरवाही बरतने का आरोप लगाया है। मामला मोहम्मदी कोतवाली के वार्ड नंबर 24 का है, जहां पिछले 10 दिनों में छह बच्चों की रहस्यमयी बुखार से मौत हो गई। बच्चों की मौत से इलाके में दहशत का माहौल है। एक ही मोहल्ले के हैं। इलाके के लोग लगातार स्वास्थ्य विभाग यानी कि हेल्थ डिपार्टमेंट पर लापरवाही बरतने का आरोप लगा रहे हैं। उनका कहना है कि स्वास्थ्य विभाग को लगातार मोबाइल से और चिट्ठी माध्यम से सूचित किया जा रहा है कि लेकिन स्वास्थ्य विभाग की तरफ से ना तो कोई प्रभावी कदम उठाए जा रहे हैं और ना ही कोई टीम इलाज के लिए भेजी जा रही है ट्रीट करने के लिए। लोगों का आरोप अभी तक नहीं, जी हाँ तथ्य है, लोगों का आरोप है अभी तक कोई टीम नहीं पहुंची। छह वर्षीय बच्ची की दादी आयशा ने बताया कि सात दिन पहले बच्ची को तेज बुखार आया था, सरकारी अस्पताल भी ले गए थे, लेकिन उन्होंने टीका लगाने से मना कर दिया था। अब सात दिन बाद बच्ची की मौत हो गई। वार्ड नंबर 24 में रहने वाले सोनू ने बताया कि उनकी तीन साल की पुत्री को तेज बुखार आया था, इलाज कराया गया लेकिन अचानक से उसकी मौत हो गई। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से अभी तक कोई जांच टीम नहीं भेजी गई है। इस मोहल्ले में लगातार बुखार का कहर बढ़ता जा रहा है। तथ्य में जानिए, वार्ड नंबर 24 में छह बच्चों की हुई है मौत। वार्ड नंबर 24 के सभासद अशफाक का कहना है कि उन्होंने जिलाधिकारी यानी कलेक्टर को और मुख्य चिकित्सा अधिकारी सिविल सर्जन को इस बात की सूचना दी है, लेकिन अभी तक जिला मुख्यालय से कोई भी डॉक्टरों की टीम इलाज के लिए उनके मोहल्ले में नहीं पहुंची है। लगातार बुखार का कहर उनके मोहल्ले में बना हुआ है। मोहम्मदी के चेयरमैन संदीप मेहरोत्रा ने बताया कि उनके शहर मोहम्मदी में लगातार रहस्यमयी बुखार अपना कहर बरपा रहा है। काफी संख्या में बुखार देखा जा रहा है। वार्ड नंबर 24 में छह बच्चों की मौत हो गई है और कई बच्चों को भी बुखार है। सीएमओ ने कहा, जी हाँ, तथ्य में सीएमओ की बात भी सुन लें। इस मामले में जब जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी संतोष गुप्ता से संपर्क साधा गया तो उन्होंने कैमरे के सामने फिलहाल बोलने से इनकार यानी कि मना कर दिया, जैसा कि होता भी है। उन्होंने बताया कि मामला संज्ञान में आया है, लाइट में आया है। जिले से डॉक्टरों की टीम रवाना कर दी गई है। जांच के बाद सही स्थिति की जानकारी दी जाएगी। तथ्य में आपने लखीमपुर खीरी के एक ही मोहल्ले के छह बच्चों की मौत को लेकर तथ्यात्मक जानकारी आपके सामने रखी। ज्यादा जानकारी के लिए आप लगातार तथ्य से जुड़े रहें। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।